वो हिंदू मुसलमान, हाँ,
लेकिन उस भाव में टोपी नहीं है, मुस्लिमों की टोपी गायब है उस एडवर्टाइजमेंट में। बहुत सारी तरह तरह की जो महाराष्ट्र की पगड़ियां हैं, पर उसमें मुस्लिम टोपी नहीं है, उसके जो चित्र है एक वाला, उसमें कई लोग कह रहे हैं कि भाई एक में इंक्लूड नहीं है क्या?
मुझे लगता है मेरे हिसाब से मुसलमान हमारे पार्ट में है। देखिए, हमने उज्ज्वला योजना लाई, साढ़े नौ करोड़ को गैस सिलेंडर दिए, आयुष्य योजना लाई, सदुसष्ट योजनाएं लाई। क्या हमने कहीं ऐसा डिस्क्रिमिनेट किया था कि दलित और मुसलमान इसके लिए अप्लाई ना करें? क्या हमने हमारी योजनाओं का बेनिफिट मुस्लिम और दलित समाज को दिया नहीं क्या? देखिए, नागपुर में दीक्षा भूमि का पूरा काम मेरे कार्यकाल में हुआ, देवेंद्र मेयर था तब किया। ताजबाग का सौंदर्यीकरण हमने किया। हमने कभी मुस्लिम समाज को, दलित समाज को कोई डिस्क्रिमिनेट किया है क्या?
जब फिर वोट जिहाद की बात होती है, धर्म युद्ध की बात होती है और जब हिंदुओं का अलख जगाने की बात होती है, नितिन जी आपकी नहीं, मैं पार्टी की पूरी लाइन की बात कर रही हूँ।
देखिए, जब देखिए जब जबरदस्ती से धर्मांतरण किया जाता है, पैसे के उपयोग के आधार पर वनवासी आदिवासी क्षेत्र में होता है तो उसका विरोध होता है। जब जिहाद के बारे में कुछ लड़कियों से फुसल कर उनको कन्वर्ट करके फिर उनसे शादी की जाती तो गलत है।
नहीं, वोट जिहाद जैसा कुछ है, nitin gadkari वोट जिहाद जैसा कुछ मानते हैं, उनकी निजी राय।
नहीं, मैं नहीं, ऐसा कोई वोट जिहाद नहीं है। और जो बात कहते हैं, we need to understand spirit behind the argument. जो शब्दशः अर्थ निकलता जो है, ऐसा हिंदी और मराठी में भी है कि अनेक शब्द के दो दो अर्थ निकलते हैं। पहली बात, जो देश की मानसिकता है वो एंटी मुस्लिम, धर्मनिरपेक्षता और भारतीय जनता पार्टी ये माइनॉरिटी के खिलाफ है, इस प्रकार का एक परसेप्शन कांग्रेस ने तैयार किया है। मैं अगर कहूँगा तो ये इमेज वर्सेस रियलिटी वाली कहानी है। वस्तुस्थिति में संघ हो, भाजपा हो, हमारे संस्कार हो, कभी भी किसी को डिस्क्रिमिनेट करने के बारे में कभी भी हमें अनुमति भी नहीं देता और हम उसका अनुकरण नहीं करते। मैं जब भी लोग मुझे पूछते हैं कि तुम्हारे ये कार्यकाल में सबसे अच्छा काम कौन सा हुआ, तो मैं ये ये नहीं पूछता ये पुल बना, ये ब्रिज बना, ये रोड बना। मैं कहता हूँ, मैं 2014 में जब मंत्री बना तो डेढ़ करोड़ लोग आदमी आदमी को ढोने का काम करते थे और आदमी को खींचने का काम करते थे, और इसमें 70% आबादी दलित, आदिवासी और मुसलमान थे। मैंने मैकेनाइज्ड ड्रिवन ई रिक्शा देश में लाया और इन डेढ़ करोड़ लोगों के मानवीय शोषण से उनको मुक्त किया। मैंने इसके लिए मैं अस्वस्थ था, सुप्रीम कोर्ट तक लड़ा। क्या मेरे मन में उनके प्रति संवेदनशीलता थी? और हमारी दीनदयाल उपाध्याय जी ने अपने सामाजिक आर्थिक चिंतन अंत्योदय में कहा है कि समाज का शोषित है, पीड़ित है, दलित है, सामाजिक आर्थिक शैक्षणिक रूप से पिछड़ा हुआ है, वो जो आखिरी पायदान पर खड़ा है, जिसके पास रोटी, कपड़ा और मकान नहीं है, उस व्यक्ति को रोटी, कपड़ा और मकान दिलाना, यही हमारा जीवन का कार्य है। और जिस दिन उसको रोटी और कपड़ा मकान मिलेगा उस दिन तक हम उसके लिए काम करते रहेंगे। तो ये तो थिंकिंग है,
नितिन जी, क्या बीजेपी को मुस्लिमों का वोट नहीं चाहिए? आपको तो मुस्लिम वोट मिले हैं, लेकिन क्या बीजेपी को मुस्लिम वोट नहीं चाहिए?
बिल्कुल चाहिए।
तो फिर बार बार आप भी देखिए, अब बार हम किसी भी तरह से देख लें, कुछ भी कहें, भाषण आपने भी सुने होंगे नेताओं के, नेताओं के बयान भी आपने सुने होंगे, तो क्या ऐसे मिलेगा मुस्लिम वोट?
देखिए, पहली बात मैं आपको बता दूं, अब भारतीय जनता पार्टी का संविधान, भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय के सामने मैं अध्यक्षता पर लगा हुआ बोर्ड, राष्ट्रवाद, गुड गवर्नेंस एंड डेवलपमेंट, सुशासन और विकास और अंत्योदय, यही बातें लिखी हुई है। सामाजिक समता और आर्थिक समता हमारी कटिबद्धता है। अलग-अलग प्रकार के छोटे-मोटे लोग क्या होते हैं, कोई तो भी जाके किसी को मार देता है, बोल देता है, गाला देता है, मीडिया दिन भर चला देता
नहीं, छोटे लोग नहीं, उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis जिनको राजनीति में लाने का श्रेय आप कहते हैं आप ही आ, लेकर आए थे जब, तो वो बोल रहे हैं, चिंता तब हो जाती है।
है। मैंने तो उनका भाषण अभी सुना नहीं है, कोई पता नहीं मुझे कहीं, पर वो संयमशील है, वो ऐसा बोल सकते हैं, ऐसा मुझे नहीं लगता।
अच्छा, ये बताइए कि आपके लिए कहा जाता है कि, और आप खुद भी कहते हैं कि मैं बड़ा किस्मत वाला हूँ, मेरे दोस्त हर पार्टी में हैं और मुझे सबका सम्मान मिलता है। उद्धव ठाकरे जी से दोस्ती है अभी भी?
मेरी सबसे दोस्ती है। देखो, राजनीति अलग होती है, दोस्ती अलग होती है। और आज भी मेरे घर पर भी कांग्रेस के लोग आते हैं, सब पार्टी के लोग आते हैं, मैं सबके काम करता हूँ। देखिए, पहली बात तो ऐसी है कि हमें लोकतंत्र को समझना होगा और राजनीति को समझना होगा। सत्ता कारण, power politics is not only the true meaning of politics. राजकारण, समाज कारण, राष्ट्र कारण और विकास कारण। और इसलिए मैं जब पार्लियामेंट में मेरे डिपार्टमेंट के ऊपर चर्चा थी, मैं नहीं था, तो सब पार्टियों के सत्तर लोग बोले, सोनिया जी से लेकर कांग्रेस के लेकर सभी पार्टियां, और हर पार्टी, एक ने भी, हर पार्टी ने मुझे धन्यवाद दिया, वो खास सांसद ने, और मेरा आभार माना। तो मैंने भाषण में कहा कि मैं आरएसएस का हूँ, मैं बीजेपी का हूँ, ये मालूम होते हुए भी आपने मुझे जो सहारा धन्यवाद दिया, मैं आपका आभारी हूँ। और ये राजनीति में मुझे भारतीय जनता पार्टी में भी यही सिखाया कि सही काम होगा वो सबका हो, करो। इवन मेरा अपोजिशन वाले भी मेरे घर पर कोई काम लेके आते हैं और सही है तो मैं कर देता हूँ। और मैं लोगों को ये भी कहता हूँ कि जो वोट देगा उसका काम करूँगा, नहीं देगा उसका भी करूँगा।
आपने उद्धव जी को नहीं कहा कि देखो आपका और हमारा साथ जो है वो सही है और वो नेचुरल अलायंस है, वो दिल से और सोच से?
देखिए, Politics में ऐसा है, ये Politics बदलते रहता है। Anything thing can happen in politics, cricket and love. कभी कब चलता है कब टूटता है बता नहीं सकते कोई। तो Politics में क्या है कि दुर्भाग्य से आज Politics ऑफ कन्वीनियंस हावी है, Politics ऑफ कन्विक्शन थोड़ा पीछे पड़ा हुआ है। बाला साहब ठाकरे जी के समय हिंदुत्व की बात को लेकर भाजपा शिवसेना की अलायंस हुई थी और वो बाला साहब हमारे नेता थे। बाला साहब का जगह आज भी मेरे दिल में है, मैं उनको चाहता हूँ। और पर क्या है, मैं हर चीज़ को राजनीति से नहीं जोड़ता।
आपको लगता है कि उद्धव जी ने बाला साहब की जो सोच है, जो उनकी आइडियोलॉजी थी, उससे कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया है, जैसा उन पर आरोप लग रहे हैं?
देखिए, एक बात तो सही है कि अब, अ, अबू आज़मी शिवसेना को सपोर्ट करेगा और कांग्रेस पार्टी के, तो दोनों के विचारों में तो मतभिन्नता है बहुत। अब सावरकर जी के बारे में राहुल गांधी क्या कहते हैं और उद्धव ठाकरे क्या कहते हैं, तो फर्क है। पर Politics a game of compulsion, limitation and contradictions, तो अपने आप में बदलते रहता है।
तो ऐसा बदलाव तो बीजेपी ने भी किया अजीत पवार को साथ लेकर, जो कहते हैं।
तो वही तो मैं कह रहा हूँ कि anything can happen in politics and war and love, तो यही चलता है।
तो अजीत पवार जी को साथ लेना स्ट्रैटेजिक अलायंस उसको नाम दिया गया कि नेचुरल अलायंस नहीं है, स्ट्रैटेजिक है। आपको लगता है कि पिछली बार आरएसएस ने खुलकर कहा था कि कहीं ना कहीं हार का एक बड़ा फैक्टर वो थे, इस बार वो क्या भूमिका निभाएंगे, जबकि वो एक अलग ही लाइन पे चले हुए हैं, पूरी पार्टी कटेंगे तो बटेंगे पे चल रही है।
इस बार तीनों पार्टियां पूरी तरह से मिलकर अपनी सत्ता है, इसके लिए हम सब लोग मिलकर कोशिश करें और दिशा एक ही है, उद्देश्य एक ही है और मेरा विश्वास है कि सब मिल।
वो तो योगी जी को आउटसाइडर बता रहे हैं, अजीत जी तो योगी जी को, अजीत पवार जी योगी जी को आउटसाइडर बता रहे हैं, कहते हैं ऐसे लोग यहाँ के इस तरह के बयान दे देते हैं, ये महाराष्ट्र में नहीं चलेगा।
देखिए, पहली बात तो ऐसी है कि हमारी पार्टियां तीनों एक आई है, इसका मतलब हमारे हंड्रेड परसेंट विचार सबके एक है, ऐसा तो कभी हमने क्लेम नहीं किया। अगर हम एक ही विचार के होते तो एक पार्टी होती, तो हम अलग-अलग पार्टी के, इसलिए सबके अलग-अलग थोड़े बहुत विचार तो होंगे।
यानी अगर उद्धव को अगर अबू आजमी का साथ मिले तो वो भी सही, और आपको अगर अजीत पवार का साथ मिले तो भी सही।
ऐसा तो मैं नहीं कहूँगा, पर एक सच्चाई यह है, देखिए, देखो, एक ए नाम की इंडिपेंडेंट पार्टी है, उसकी अपनी विचार है, बी नाम की है उनकी अलग विचार है, सी नाम की उनकी अलग है, पर तीनों पार्टी जब साथ में आती तो तीनों अपने विचारों के साथ आती है।
नहीं, अगर वो करें तो गलत और हम करें तो सही।
तो चालीस परसेंट पटता है, पचास परसेंट पटता है, साठ परसेंट पटता है, जिस दिन सौ परसेंट पटेगा तो एक ही पार्टी हो जाएगी। तो ग्राउंड रियलिटी और सच्चाई तो ये है कि हर पार्टी के विचारों में थोड़ा बहुत तो फर्क है।
नहीं, अगर उद्धव उनका साथ लें तो वो मौलाना उद्धव कहलाने लगते हैं, और अगर आप अजीत पवार का साथ लें तो कोई बात नहीं।
मैं अजित, अजित पवार थोड़ी मौलाना है।
नहीं, पर बातें तो देखिए, मुस्लिम वोट बैंक के लिए वो क्या कुछ कहते हैं, वो तो टोपी भी पहनते हैं और आप तो टोपी छापते भी नहीं हैं।
देखिए, राजन-, राजनीति में अलग-अलग प्रकार के लोग होते हैं, अलग-अलग प्रकार की बातें कहते हैं। हमने पार्टी के बेसिक थिंकिंग जो है, पार्टी का जो संविधान है, पार्टी की जो विचारधारा है, उसके आधार पर विचार करना ज़्यादा उचित होता है।